मारसाद बने रही स्विच एक और बड़ी कभर मापको बिताने जारे लए सवेक। यहां पर मेहम के निंदाना गाओं में यह चुक्का जाम किया गया है, साफ़तोर पर देख सकते हैं, किसानों में आतों में तरंगा जंडा है और साफ़तोर पर वो नारेबाजी भी कर रही है और इसी किसानों की मांगे तिनुकृष्णी खानूनों को रद करे और MSP पर खान यह वहाँ पर शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा है प्रदर्शन, जी बिल्कुल मैं मदीना टोल के पास हूँ और यहां किसानों ने तका जाम किया हुआ है, यह इसार दिली राष्टी राजमारग है, और शांतिपूर्ण तरीके से यहां दरनारत हैं, और तका जाम किया ह पर यहां आभी एक एंबूलेंस अई थी उसको किसानों ने समान जनक तरीके चिनला है यहां से और एंबूलेंस को रस्ता दिया है और सबी जो किसान देता है वो यूआओं से चांति पुर्ण तरीके शेचिका जाम करने की नसियत दे रहे हैं और यहां मदीना टोल पर और व पहलबा में अनुमान मंदिर है नैशनल हाईवे पर यहां किसानों ने जाम लगाया है और निंदाना गाउं जो कि मुक्ते मंतरी मनहुरलाल का पैत्रिक गाउं है वहां लानुमाजरा महम मारक पर किसानों चक्का जाम किया हुआ है और लगातार तीन किर्शी कानूनों को उसक्त शांति पूर तरीके से चल रहा है लेकिन इवज़े से जो चक्का जाम लगाया गया उसमें स्थानी नी लगों को तो दिक्कते आ रही होगी इस थानी मंको किस तरह की और स्थानियन है उन्होंने पहले से ही जन्ता को आगा कर दिया था कि बारा वजे से तीन वजे तक किसान चक्का जाम करेंगे चले राजकुमार बहुत बहुत शूप्या आपका अस्तवाम जानकारी के लिए तो इस बुलचिन में अभी के लिए फिलाल इतना ही जन्ता टीवी आपको पलपल की ख़बर से आगे भी अपडेट करता रहेगा चक्का जाम की खबर को लेकर तो अब तक के लिए आप देखत कर दो कर दो कर दो दिए दो एक लिए को अबगा ही।